बहुत बहुत स्वागत हैं आप सभी कर स्टड़ी विद स्वाती ओन यूट्यूब चैनल पर दोस्तों आज के अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे बिए फर्स्ट एयर के लिए चाइड़ूड एंड ग्रुइंग अप से कुछ इंपॉर्टेंट एमसी क्यूज को ले करक नहीं कि जो बियट के इक्जाम होने वाले हैं उसमें एक्जाम का जो पैटन है एमसी क्यूज है अधिकतर सभी स्टेट ने बताया है कि एमसी क्यूज आपका रखा जाएगा इसी के बेस पर मैंने जो कम्यूनिटिव पोस्ट किया था उसमें आप सभी की राय लेने के है वो करवाई जाए तो यहाँ पर हम सब्जेक्ट वाइस जो भी बियट के सब्जेक्ट हैं ठीक है उनसे रिलेटेड आपके जो एकजाम में क्वेशन पूछे जा सकते हैं सब्जेक्ट वाइस तो उन सभी को ले करके हम रोज डेली के वीडियो में बात करेंगे यहाँ पर आज के इस वीडियो में हम चाइड़ हुड एंड ग्रोइंग आप सब्जेक्ट जो है आपका बियड पर्स्ट एयर से तो यहाँ पर उस सब्जेक्ट से लेकर के बात करने वाले हैं यहाँ पर मर्टिपल च्वाइस टाइप क्वेशन आपको डेली 20 कराए जाएंगे इन चले दोस्तों शुरू करेंगे हम बहुकल्पी प्रश्ण जिसमें आज का हमारा यह पहला प्रश्ण है बीसवी सताबदी को बाला की सताबदी कहा जाता है या कथन किसका है तो यहाँ पर आपके अंसर आज आने चाहिए यह जो एकॉर्डिंग होते हैं किसका कथन किसने क् आज परीभाशा किसने दी यह बहुत आपके पूछे जाते एक्जाम में ठीक है तो यहाँ पर एकॉर्डिंग तो आपको याधी करना पड़ेगा कि किसके अकॉर्डिंग कौन सा कथन है तो यहाँ पर जो आपका अंसर होगा वो है बी क्रो एंड क्रो के नुसार चुकि य यहां पर हम बालक का अर्थ भी समर लेंगे या बाल विकास का अर्थ भी समझते चलेंगे बाल विकास का अर्थ है गर्भाकाल से परिपक अवस्था को हम बाल विकास की संग्या देते हैं जबकि बालक की बात करें कि बाल अवस्था क्या है या बालक किसे कहते हैं तो जन्म स जो जन्म से होगा 12 वर्ष की अवस्था वह आपकी बाला के वस्था या बाल अवस्था कहलाएगी ठीक है तो यहां से भी कुछ important आपके MCQ तयार हो जाएंगे जिसको हम नेक्स्ट वीडियो में पूछेंगे आप से चलिए हमारा next question देख लेते हैं question number two है बाल वेभार में परिवर्ता निम्न में से किसके द्वारा किया जाता है option A है प्रेणना option B है रूची option C है सहयोग option D है सुझाओ तो यहां पर आपका अंसर आ जाना चाहिए ठीक है यहां पर आपका अंसर आया है अधिकतर बच्चों ने अंसर किया है यहां पर जो आपका अंसर होगा वो है प्रेणना अगर हम motivation की बात करें तो प्रेणना कारी को आरंभ करने जारी रखने तथा नियमित करने की प्रक्रिया है यानि कह सकते हैं कि प्रेणा किसी व्यक्त की दशय अत्व इस्थिती है जो किसी वेवहार या उदेशी की प्रावदि के लिए प्रियाशील बनाती है तो इस तरह से हमारा जो आंसर आएगा वो है आंसर नंबर ए क्रेणा नेक्स्ट क्वेशन है, क्वेशन नमबर 3, निम्रिखित में से किसको बालक की प्रथम पाठशाला कहा गया है? आप्शन A है वातावरण, आप्शन B है विद्याले, आप्शन C है समाज, और आप्शन D है परिवार तो यहाँ पर अगर हम बात करें बालक की प्रथम पाठशाला, तो बिल्कुल सही आंसर आंसर नमबर D है परिवार, तो दोस्तों अगर हम परिवार की बात करें, तो यह समाज की प्राथमी किकाई है ये भी question करिवार पूछा गया है ठीक है यहाँ पर जो बालक की प्रथम पार्शाला कहा गया है वो परिवार है क्योंकि जो बालक होता है सबसे पहले कहां से सीखता है परिवार से जब बालक छोता होता है ठीक है तो वो परिवार में ही रहका चीजों को सीखता है उसके बास स समाज से समाज के कई सारे अंग है विद्याले है समुदा है यह समाज के अंग है ठीक है जिसमें परिवार जो है प्रात्मी के काई है Q4 है विकास के परिणाम सरूप व्यक्त में व्यक्त की नवीन विशेष्टाएं और नवीन योगिताएं प्रसफुटित होती है यहां किसका है यानि आपका आंसर बी हो जाएगा ठीक है यहां पर जो अकॉर्डिंग से है कथन है यह आपको याद करने पड़ेंगे क्योंकि इन जिन राइटर ने अपने अकॉर्डिंग दिया है उनको आपको याद करना ही पड़ेगा कोई ओप्शन नहीं है प्शन नमबर फाइफ है बाल मनुविज्ञान वा वैधानी का ध्यन है जो व्यक्ति के विकास का ध्यन गरभाकाल के आरम से किशोरा अवस्था की प्रारम्विक या प्राथमिक अवस्था तक करता है तो यहां पर या कथन किसने दिया है बुर्गुल सही है आपका पहला है Spencer, दूसरा option है Skinner, तीसरा है Crow and Crow और चौथा है Frobel तो यहाँ पर जो आपका correct answer आएगा वो है answer number C Crow and Crow, Crow and Crow ने अपना योगदान बहुत जादा दिया है बाल मनुविग्यान के संदर में इन्होंने बताया है जो बाल काल की अवस्था है या जो बाल मनुविग्यान है वा गर्भा काल से प्रारंभ होता है और किशूर अवस्था की प्रात्मिक अवस्था तक चलता है ठीक है यहाँ पर आपका correct answer C हो जाएगा उसके पर next question देखेंगे question number 6 question number 6 है बाल मनुविग्यान मनुविग्यान की वह शाखा है जिसमें जन्म से परिपक वस्था तक विक्सित हो रहे मनुशी का अध्यन किया जाता है यह कथन किसका है देखिए यह जो कथन है जो according है यह काफी सारे एक्जाम में पूछे जाते हैं तिन चार नंबर पांच नंबर का पूछी लिया जाता है यहां पर जो भी आपको according वगेरा बताया जा रहे हैं कि किसके कथन के अनुसार है किसने कही यह बात ठीक है तो यह आप ज़रूर याद करते चलिए ज्यादा आपके question इसलिए मैंने रखे ने 20 question maximum रखे है ठीक है हर एक वीडियो में तो यहां पर जो हमारा पहला option है वो है रॉस बी हो जाएगा एडिलर, C है मैकाले और D है ड्रेवर तो यहां पर जो आपका correct answer आएगा वो है answer number D James ड्रेवर के according है उसके बाद question number 7 देखेंगे हम question number 7 है आज बाल विकास मुखिता बालक के रूप में व्यभार, रुचियों, लक्षियों में होने वाले विशिष्ट परिवर्पनों की खोज पर बल दिया जाता है यह कथन किसका है फिर से according जितने भी according है आज के इस वीडियो में हम लबभग देख लेते हैं इसके next वीड जिन्होंने अपनी बात कही है ठीक है वो अलग अलग है तो यहां पर पहला आपको आप्षिन हो जाएगा हर लौग, दूसरा है ड्रेवर, तीसरा है एडलर, और चौता है क्रो एंड क्रो तो यहां पर आपको जो आणसर आएगा वह है इभी हर लौग के शब्दों में इन रक्ष होगा इनके परिवर्तन पर जो हम खोज करेंगे वही बाल, विकास, काधार माना जाएगा ठीक है क्वेशन नमबर एट है प्रेवना सामान्य प्रिया कलापूं का प्रभाव है जो व्यक्ति के विखार में उचित मार्व पर हो जाती है यह कथन किसका है आप्षन प क्वेशन नमबर बी गुड के अकॉर्डी ठीक है इन्होंने अपनी बात बोली है उसके बाद क्वेशन नमबर नाइन देखेंगे बाल वेभार में परिवर्तन निम्न में से किसके द्वारा किया जाता है ऑप्षन ए है प्रेंड़ना ऑप्षन भी है रुची ऑप्षन सी ह जा रहे है कारे में छात्र की स्वयम की रुची होती है तो वह सीगर सीख लेता है जैसे कि किसी भी रुची सामाजिक विश्यों के अध्यन में है मानलो कोई बालक है उसकी रुची सामाजिक विशय में अधिक है सामाजिक अध्यन विशय में अधिक है और उसे विज्यान गड़ी सिखाया जा रहा है तो उसकी रूची उसमें नहीं है तो उसे कठिनाई होगी सीखने में उस सब्जक्ट को ठेक है इससे उसका अधिगम प्रभावी होगा यही होती है रूची यहां पर अंसा नंबर B आपका हो जाएगा क्वेशन नंबर 10 देखेंगे वंशा नुकरम व्यक्ति की जन्मजात विशेष्टाओं का पूर योग है यहां पर जो आपका पहला आप्शन है वुडवर्थ दूसरा है वी एन यंग तीसरा है पिटर्सन चौथा है थॉमसन तो यहां पर जो करेक्ट आंसर आएगा वो है आ यहां पर जो आपका करेक्ट आंसर आएगा वो हैंसर नंबर सी बालकों पर मैंग डूगल ने समवेग बताया कि बालक में या मनुशी में चौदा प्रकार के समवेग पाया जाते हैं ठीक है तो इनका जो अध्यान था वह बालकों पर की स्टडी पर ज्यादा था उसके बाद कोशन नंबर बारा देखेंगे बारा है यह प्र यह पूछना निरर्थक है कि व्यक्ति के विकास के लिए वाइंशा नुक्रम वातावरण में से कौन अधिक महतपूर है दोनों में से प्रतेग पूर्ण रूप से अनिवार है या क लिए जो करेक्ट राएगा वो है आंसर नंबर वाता वरड़का यानि परिपक वता का जो प्रभाव सबसे ज़्यादा होगा वह वाता वरड़का यहाँ पर पढ़ेगा अंसर नमबर बी कोईशन नमबर 14 है बाल मनुविज्ञान बच्चों की विकास का अध्यान करता है तो इसका अंसर मैंने सुर्वात में ही बताया था यहाँ पर option देख रहेते हैं option A है जन्म से बाले अवस्था तक B है जन्म से किशूर अवस्था तक C है गर्भा अवस्था से किशूर अवस्था तक D है केवल गर्भा अवस्था तक जन्म से परिपक अवस्था या किशूर अवस्था तक की होगी इसका अंसर B होगा जन्म से खिशोर आवस्था तक उसके बाद क्वेशन नंबर 15 देखेंगे क्वेशन नंबर 15 है सफल सिक्षक वही है जो बच्चों की विशय में यहां पर option दिया है ए कम जानकारी रखता है बी अधूरी जानकारी रखता है सी संपूर जानकारी रखता है और डी है इन में से कोई नहीं यहां पर जो आपका answer आएगा वो है answer नंबर C, संपूर जानकारी एक सफल सिख्षक जो होगा वो अपने बच्चों की संपूर जानकारी रखता है उसके बाद next question देखेंगे question number 16 है बाले कालीन सिख्षा की जानकारी हमें कहां से मिलती है पहला है समाज शास्त्र द्वारा दूसरा है तरक शास्त्र द्वारा तीसरा है मनोविज्ञान द्वारा और चोथा है उप्यूक्त सीनों के द्वारा यहाँ पर जो आपका correct answer आएगा वो है answer number C मनोविज्ञान द्वारा क्योंकि इसके अंतरगत हम बाल विकास के विभिन पहलों का या बाला की विभिन पहलों का अध्यान करती है correct answer C हो जाएगा question number 17 देखेंगे बाल विकास की अवस्थाएं होती है यहाँ पर option first है तीन second है fourth third है two और fourth है five तो यहाँ पर जो correct answer आएगा वो है answer number A three अगर बाल विकास के वस्थाओं की बात करें तो पहला है सैश्व अस्था दूसरा है बाल वस्था तीसरा है किशोर अवस्था जिनमें पहली होगी zero से पांच वर्स फिर 6 से 11 वर्स या 12 वर्स और फिर 11 से 18 वर्स इनके अवस्थाएं उसके बाद question number 18 है किशोर अवस्था इनमें से कौन सी होगी A है 6 से 10 वर्स B है 11 से 18 वर्स C है 19 से 22 वर्स D है 22 से 30 वर्स तो अभी इसका हमने correct answer बताया था option number B हो जाएगा 11 से 18 वर्स कभी कभी question में यह पूछ लेता है कि पूर की शोर अवस्था किसे कहते है तो 11 से 14 वर्स की अवस्था पूर की शोर अवस्था होगी और उसके आगे की अवस्था यानि 14 से 18 वर्स माने जाएगी ठीक है यह हो गया आपका question number 18 question number 19 है बुद्धी के अधार पर प्रतिभावान प्रकार की होते हैं कौन होते हैं तेवर बुद्धी वाले शोर दोस वाले सामाय बुद्धी वाले द्रश दोस वाले तो यहाँ पर अगर हम बात करें बुद्धी के अधार पर पतिवहवान बालको की बात करें तो तीब्र बुद्धी वाले होते हैं इनकी जो बुद्धी लब्धी होती है वह 120 से उपर की माने जाती है तो जब बुद्धी के चप्टर को लेकर के हम बात करेंगे तो उसमें आपको बताएंगे कि सामानी बुद्धी की बात करें तो आपकी 90 से 100 या 110 के बीच की होती है ठीक है तेवर बुद्धी मैंने बता दिया 120 से उपर की जो बुद्धी होती है वो तेवर बुद्धी होती है बाकी ये दोनों तो आपकी श्रमण दोस और द्रश्टी दोस हैं ये की कार होते हैं उसक प्रियोग उन एक प्रतिशत बाल को किली किया जाता है जो सबसे अधिक वुद्धिमान होते हैं यह कथन किसका है तो यह कथन की बात करें तो यह स्कीनर महोदे का है यह कॉर्डिंग था तो इसलिए मनें बता दिया ठीक है तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही तो अमीर और आशा है आप सभी को हमारे यह वीडियो पसंद आया हूँ अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो प्लीज कमेंट द्वारा ज़रूर रिप्लाय करें कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले और मैं जो नया चैप्टर है या नया सब्जेक्ट है उस पर कुछ और MCQS लेकर आऊं तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अपने एक नेक्स्ट वीडियो में एक नया टॉपिक के साथ तब कि तब के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धनिवाद थैंक्यू फ्रेंड्स कीप वाचिंग एंड शेय